अभी मैंने एक वीडियो डाला था चार दिन पहले जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मेरे जो जैपर वाला घर है उसमें जो प्लांट्स रखे हुए हैं उन में पिछले चार साल से मैंने कोई भी खाद पहर से लाकर नहीं डाला है एवन थ्री यह तक तो मैंने जितने भी साथ की स्पेख है गोने प्लांट्स के में चॉटे ऊप करें मैं उस प्लांट्स की अपर लेयर पर पर भर जाती हूं और उसकी बाद मैंने अपनी सारे सारे Dartmouth की हैल्थ थी देखीए मेरे प्लांट्स कुतने अच्छे से चल रहे हैं तो अभी मैंने मैंने कल आज दुबारा वह चीज़ को मैं शेयर करीं को कि कही लोगों ने मुझे परस्टनल पर मेसेज किया था कि मैं में इक बर कर के दिखा दीजे तो अगर आप देख रहे होंगे तो यह मेरा वही प्लांट है एरेंथम का जिसमें मेरा बहुत बड़ा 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 प्लांट लगावा है और अगर आप देख पा रहे होंगे तो इसके उपर सारे आपको ये चौप की हुए छोटे-छोटे से पीसेस नजर आ रहे होंगे तो इसके अंदर दिखिए मैंने जितने भी मेरे पील्स थे चार-पांस दिन में कटे हुए थे जिसमें ओनियन पील्स हैं गाजर जो है बहुत जादा संडी है तो मुझे कोई पहुत जादा है चिपचेपपन की आप जवरत मतलब लगता नहीं कि ऐसा कुछ होता है क्योंकि थोड़े दिनों में ये इसके अंदर जितने भी अर्थ वो इनको डिकंपोस्ट कर देते हैं और अपने आप भी जो जीव है अमेजिंग हेल्थ है मेरे यहां के प्लांट की भी के बिना खाद बाहर से खरीदे हुए कि फिरी में ये इसको मैं जीरो बिजर्ट गाडनिंग है सकती हूं फिर से के कटिंग लगाईए इस तरीके से प्रपियर मिट्टी कीजिए और आप लगा दीजिए मैंने देखिए सारी प्लांट में इसी तरीके से सॉइल बहर दिया है और अभी पानी इनमें चार पांच दिन लगातार पानी डलेगा तो ये दीरे-दीरे करके सी के अंदर डिकंपोस्ट हो जाएंगे और देखिए मैं ये तीन बार से प्रैक्टिस कर रही हूं दो हर दो महीने मैं या अगर उसके बाद में आप अपने और प्लांट पर अप्लाइ कीजिएगा क्योंकि देखिए हम घरते क्या है वीडियो देखते हैं उस चीज को बिना सोचे समझे अपने प्लांट पर अप्लाइ कर देते हैं एंड उसके बाद में रिजल्ट्स नेगेटिव आते हैं हमारा मर जाता है तो अगेन मैं एक ही चीज कहना चाहूंगी आपके साथ कि बिल्कुल प्लांट जो भी आपके प्लांट्स हैं उनको बच्चों की तरह समझे जैसे आप अपने बच्चों की केर करते हैं थोड़ा सा दिमाग लगा के अवेर होकर सारी चीजों को एप्लाइ करिए मनी प्लांट के लिए अगेन वही चीज मैं शेयर करूंगी कि अगर आपकी सौइल कैसी भी है आप अगर उसमें चाय की पत्ती यूज़ कर रहे हैं तो उसके अलाबा मुझे नहीं लगता कि आपको किसी भी खात की जरुरत पड़ेगी ये मैं बच्पन से लेके अब तक का आपका एक्सपिरियंस बता रही हूं और चाय की पत्ती इसके लिए सफिशियेट रहती है और मनी प्लांट की बहुत अच्छी ग्रोथ होती है चाय की पत्ती में देखें बहुत सारे अर्थवांस हैं और उसके पीछे रीजन यह क्योंकि मैं जो भी अपना यहां पर वेस् निकलती है वह एज वर्वी कंपोस्त मेरे ब्लांट को मिल जाती है तो यह एक मदर नेचर का एक साइकल है जो की चलता रहता है और प्लांट सेल्दी होते रहते हैं तो फ्रेंट्स अगेन इसी मैसस के साथ आपको शेयर कर रही हूं कि चाय की पत्ती बिलकुल फैक्टी नह यह किचिन का वही वेस्ट है, प्याच किचिलके हैं, थोड़ा सा इसके अंदर क्याबीज है, खीरा है, और इधर यह सोयल है, इसको इस तरीके से मिक्स करूंगी, और प्लांट के अंदर मैं इसको फिल कर दूंगी, उपर के लेयर पर, जितनी ज्यादा वेराइटी का आपके सोयल में पील आप डालेंगे, जितनी ज्यादा वेराइटी के पत्ते डालेंगे, उतनी आपकी प्लांट, जो सोयल है, वो रिच होती चली जाएगी, जैसे हमें कहा जाता है, कि हम जितनी वेराइटी का फूर्ड खाते हैं, उतने ही हम healthy होते जाते हैं, same thing, सोयल के लिए है, मिट्टी के लिए है जितनी जादा वेराइटी का पत्ता आप डालेंगे जितनी वेराइटी का फूर्ड उसके अंदर डालेंगे उतनी ही आपकी जो सोईल है रिच होती जाएगी और यह सब कुछ फिरी में अपने घर में अविलेबल है बाहर से कुछ भी लाने की जरूरत न अबिलेबल है और देखिए यह अभी अपने यहां के भी प्लांट्स दिखा दी है जिनकी मैं बिलकुल भी किया नहीं करती हूं जिनके उपर कभी मैंने आस तक कोई पैस्टीसाइड यूज नहीं किया है पिछले 22 साल में और हेल्थ मैंने आपको दिखाई है प्लांट्स एकदम से ग्रीन, कलरफुल और हल्दी है तो फ्रेंट्स बस यही था आज का मैसेज एंड वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर किया करिए क्योंकि मैं सिर्फ इतना चाहती हूं कि एक तो अपनी मदर जो भी हम यह सारा घर से वेस्ट निकालते हैं कच्छनो कर दीजिए जो भी चीज है अपने घर के मैनेज करना और एक बार देखिए पहले आप एक या दो प्लांट पर इसको अपलाई करिएगा हाडी प्लांट्स पर आपको लगता है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं हो रहा है देन उसके बाद में आप अपने सारे नहीं हो बпов壞ें है उनको थोड़ा साफ उपार इसको हमें धरक्ना करी तो सीजिए को थीज़कर है तो सक्ट्रिस में थो उप्लाई कर सकते हैं तो आन स mm Peel को थोड़ा सा प्राव्लम होता है तो बस वा उसके अदर के और चलके भी दिख लिए आपको पते भी दिख रहे है और फूट्स के चिलके भी आप यूज कर सकते हैं सिफ सिट्रस फूट को थोड़ा सा वाइट करिएगा या कम कॉंटिटी में डालिएगा तो फ्रेंट्स पस के ही ता मैसे सारा वेस्ट मैनेज करिए और एक दम से बढ़िया बढ़िया प्लांट्स अपने घर में ग्रो करिए ठीक है यह मेरा सीट ग्रोन लेमन प्लांट है जिस पर हर साल लेमन आता है और अभी इस पर फुटाफ शुरू हो गया और मैंने सेम चीज इसके अंदर किया मैंने इसकी तक्रीबन तीन-चार इंच की लेयर जो है काट दी उपर से इसकी जड़े काटके और अगर देख पा पानी कम देना पड़ता है और प्लांट्स इदम सही रहते हैं तो फ्रेंट्स फिरी में गार्टनिंग करना इस्टार्ट करिए और वीडियो पसंद आया है तो लाइक एंड शेयर चैनल पे रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लिजेगा और पेच पर है तो फॉलो कर लिजेगा पांचू